हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। तो आज आपके साथ शेयर करूंगी Hot Milk Cake की रेसिपी। ज़रूर से ट्राई करना। रेसिपी अच्छी लगे लाइक कर देना, शेयर करना, कमेंट करना। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दो अंडे लिए हैं, रूम टेम्परेचर पे होने चाहिए। और ये थ्री फोर्थ कप शुगर है, इसे नॉर्मल शुगर को मैंने पीस लिया था ग्राइंडर में। ये डेढ़ ढक्कन भर के हम वनीला एसेंस मिलाएंगे और इसे हमें बीट करना है अच्छी तरह से, एक मिनट तक करना है ताकि एकदम इसका लाइट कलर इसका एकदम लाइट हो और ये फ्लफ़ी हो जाए, उतना हमें करना है एक मिनट तक। एक मिनट से ज़्यादा हमें नहीं बीट करना है, बस एक मिनट करना है। इसमें हम वन फोर्थ कप ऑयल मिलाएंगे, रिफाइंड ऑयल, और इसे थर्टी सेकेंड के लिए बीट करना है। अब इसमें हम ड्राई इंग्रेडिएंट्स मिलाएंगे तो हमें सभी चीज़ों को छान के लेना है। तो ये एक कप मैदे का आटा, वन टीस्पून बेकिंग पाउडर और पिंच ऑफ सॉल्ट, इसे हमें अच्छे से छान लेना है। अब इसे भी हमें थर्टी सेकेंड के लिए ही बीट करना है, हमें ओवर मिक्सिंग नहीं करनी है। याद रखें थर्टी सेकेंड के लिए ही हमें इसे बीट करना है। तो अब इससे हम बीट करके इसे हम साइड पे रख लेते, तब तक हम मिल्क बनाएंगे। तो ये मैंने चाय का जो कप आता है ना, उस कप से मैंने नाप के लिया था। ये डेढ़ कप मैंने दूध लिया है, इसमें मैंने फिफ्टी ग्राम जितना बटर मिलाया है। बटर को मेल्ट करते हुए हम इसमें मिलाएंगे टू टेबलस्पून भर के मिल्क पाउडर और इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है मिल्क पाउडर को। और एक बॉईल आने तक इसे हमें पकाना है। अब गैस बंद करेंगे। अब हम ये मिक्सचर थोड़ा-थोड़ा इसमें मिलाएंगे और इसे हमें मिक्स करना है। याद रखिए ओवर मिक्सिंग नहीं करनी है हमें। तो इसे भी हमें एक मिनट के अंदर अंदर ही हमें इसे बीट करना है। एक बार फिर से इसे हमें मिक्स करना है स्पैचुला से। और केक टीन को मैंने पहले से ही ग्रीस करके रख दिया है बटर पेपर लगा के। अगर बटर पेपर नहीं है तो आप आटा भी डस्ट कर सकते हैं थोड़ा सा। और ओवन को मैंने प्री हीट करने के लिए रख दिया है वन एट्टी पे टेन मिनट्स के लिए और इसे बेक करना है वन एट्टी पे थर्टी फाइव मिनट्स के लिए। अगर आप चूल्हे पे बेक करते हैं तो इसे दस मिनट के लिए स्लो आंच पे पहले से ही प्री हीट करना है कढ़ाई को, और फिर इसे केक को हमें बेक करना है स्लो पे फोर्टी फाइव मिनट्स के लिए।
इसे थोड़ा टैप करेंगे हम और इसे बेक करने के लिए रख देंगे। केक हमारा अच्छे से बेक हो चुका है। इस तरह से चेक करना है टूथपिक लगा के। देखिए टूथपिक हमारी क्लीन आ रही है। अब इसे हमें क्लीन रैप से रैप कर लेना है पंद्रह बीस मिनट के लिए, ताकि इसमें जो मॉइस्चर है उसी में लॉक हो जाए और हमारा केक ज़्यादा सॉफ्ट बन के तैयार हो। इस तरह करने से हमारा केक बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट रहता है। अब इसे हम निकालेंगे केक को। एकदम इजीली बाहर आ जाता है। देखिए कितना मज़े का लग रहा है केक। ज़रूर से ट्राई करना, खाने में भी बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट, एकदम मज़ेदार बेकरी स्टाइल में जो बेकरी में मिलता है ना, बिल्कुल वैसा ही ये केक बन के तैयार होता है। पहली बार जो बनाएगा उससे भी ये परफेक्ट मेजरमेंट के साथ अगर जो बनाएगा तो पहली बार में ही उसका केक एकदम परफेक्ट बन के तैयार होगा। तो ज़रूर ट्राई करना। देखिए कितना सॉफ्ट, जालीदार, एकदम मज़ेदार केक बन के तैयार हुआ है। तो चलिए फिर मिलती हूँ नई रेसिपी के साथ। ज़रूर से ट्राई करना ये रेसिपी। रेसिपी अच्छी लगे लाइक कर देना, शेयर करना, कमेंट करना। चलिए फिर मिलती हूँ नई रेसिपी के साथ। Bye bye.